बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रिस्पेक्टिव व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। रिस्पेक्टिव व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में आपके साथ World Geography का गाइस थर्ड लेक्चर शेयर करने जा रहा हूं, जिसमें कॉन्टिनेंट यूरोप से रिलेटेड जो जो इन्फॉर्मेशन, जो जो क्वेश्चन आपके पेपर में बन सकता है ना Europe Continent से रिलेटेड गाइस, वही आज की वीडियो में हम कवर करने जा रहे हैं। तो गाइस आप लोगों को पता है रिसेंटली मैं एशिया पर सेपरेट वीडियो अपलोड कर चुका हूँ। इसी तरह अफ्रीका कॉन्टिनेंट से रिलेटेड गाइस जो जो क्वेश्चन मीन के जो जो इन्फॉर्मेशन बनती है ना इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम के अकॉर्डिंग, तो गाइस वो हमने कवर की हुई है। अगर आपने वो वीडियोज़ वॉच नहीं की तो गाइस काइंडली आप वो भी वॉच कर लें। गाइस आप किसी भी जॉब का टेस्ट देने जाएं, किसी भी जॉब का इंटरव्यू देने जाएं, तो गाइस World Geography से रिलेटेड लाजमी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो गाइस उसी की पार्ट की तैयारी के लिए गाइस हम हर कॉन्टिनेंट्स को सेपरेट सेपरेट कवर कर रहे हैं ताकि हमारा कोई क्वेश्चन भी मिस हो ना हो जाए। मीन कि हमने हर एंगल से रिलेटेड गाइस आप लोगों को पता है रिसेंटली हम इन 2 कॉन्टिनेंट्स पर वीडियो अपलोड कर चुके हैं। काफ़ी ज़्यादा जो मेरे सब्सक्राइबर हैं उन्होंने वीडियो वॉच की होगी गाइस। तो आज की वीडियो में हम यूरोप से रिलेटेड जो जो क्वेश्चन बनता है ना, इनका लेक सिस्टम, इनका रिवर सिस्टम, माउंटेन सिस्टम, इनके फिजिकल फ्यूचर से रिलेटेड एक चीज़ नोट कर लें। आज की वीडियो में यूरोप से रिलेटेड कुछ आप लोगों के साथ ऐसी बातें शेयर करने जा रहा हूँ गाइस, शायद मीन के बहुत सारे कैंडिडेट्स ने मीन के वो इन्फॉर्मेशन आप लोगों के पास नहीं आपको मीन के मिली होगी। तो गाइस आपने ये वीडियो को कंप्लीट वॉच करना है, इंशाल्लाह ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने जा रही है। तो गाइस हमेशा की तरह सबसे पहले हम कुछ बेसिक चीज़ों को कवर कर लेते हैं। हो सकता है मेरे चैनल पर कोई मीन के कैंडिडेट्स नए आए हों तो ताकि उनके लिए नेक्स्ट प्रॉब्लम ना हो। तो गाइस ये मैंने कॉन्टिनेंट्स के नाम लिखे हुए हैं। आप लोगों को पता है कि हमारी ज़मीन को 7 हिस्सों में तकसीम कर दिया गया है। तो गाइस उन्हीं 7 के जो नाम है एशिया, अफ्रीका, यूरोप, इसी तरह North America, South America, Australia, Antarctica. Guys ये मैंने जो कॉन्टिनेंट्स लिखे हैं गाइस मैंने पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग लिखे हैं। मीन के एशिया पहले नंबर पर आ जाता है पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग, एरिया के अकॉर्डिंग भी एशिया ही आता है। इसी तरह अफ्रीका दूसरे नंबर पर, यूरोप तीसरे नंबर पर, ठीक है। तो गाइज नेक्स्ट हम अगेन मैप के ज़रिए सबसे पहले बेसिक चीज़ों को कवर करते हैं। फर्दर मैंने स्लाइड्स तैयार की हुई हैं आपकी आसानी के लिए, मीन के हर वो मटेरियल शेयर करना है गाइज जो जो आपके मटेरियल मीन के पेपर में क्वेश्चन बन सकता है। तो बस आपने थोड़ा सा पेशेंट रखना है। सबसे पहले हम कुछ बेसिक चीज़ों को कवर कर लेते हैं। गाइज आप लोगों को पता होगा ये जो सेंटर में आपको 9 लाइन शो हो रही है गाइज हॉरिजेंटल, गाइज इसे कहते हैं इक्वेटर, ठीक है। और इससे ऊपर वाली को गाइस कहते हैं ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। इससे ऊपर वाली ये जो लाइन है, ठीक है, ये जो हॉरिजेंटल जहां मैं अपने माउस का कर्सर मूव कर रहा हूं गाइस, इसे आर्कटिक सर्कल कहते हैं। इसी तरह गाइस हम इक्वेटर से नीचे आए तो इसे कहते हैं गाइस ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न, ठीक है। मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों को पता होगा। मोस्टली जो कैंडिडेट्स नए हैं जिनको नहीं पता तो ये आपने लाजमी ये चीज़ें सीखनी है। इसके अलावा गाइस आप लोगों को पता है ये हमारा यूरोप आ जाता है मैप में, ठीक है, जिसको हमने आज डिटेल में डिस्कस करना है। गाइज आप लोगों को पता है ये देखें ये एशिया के साथ कनेक्टेड है, इसी वजह से इसे सुपर कॉन्टिनेंट भी कहा जाता है, ये भी आपने याद रखना है, ठीक हो गया। और फर्दर गाइज ये देखें यूरोप और मीन के जो एशिया है ना गाइज ये अटैच है। और गाइज इनको जो मीन के जो चीज़ सेपरेट करती है ना गाइज आपने ये याद रखना है, यूरल माउंटेन इसे सेपरेट करता है। इसी तरह ये आपको इधर guys Black Sea, Caspian Sea, ये इधर मीन के ब्लैक सी और कैस्पियन सी आ जाता है। ये गाइज जहाँ मैं अपने माउस का कर्सर मूव कर रहा हूँ इधर गाइज मेडिटेरियन सी आ जाता है साउथ की जानब। गाइज एक चीज़ और नोट कर लें, बहुत सारे कैंडिडेट्स को डायरेक्शन का नहीं पता होता। गाइज ये इधर गाइज ईस्टर्न होता है, इधर वेस्ट होता है और ऊपर की जानब गाइज नॉर्थ होता है। मैप में अगर हम देखें नीचे गाइज साउथ आ जाता है। ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ। बहुत सारे कैंडिडेट्स को बेसिक चीज़ें नहीं पता होती, तो गाइज मैं आप लोगों के साथ हर एंगल से इन्फॉर्मेशन शेयर करनी है ताकि आप लोगों को प्रॉब्लम ना आए, ठीक है। और गाइज एक चीज़ और नोट कर लें, ये यूरोप और अफ्रीका के दरमियान गाइज ये जो मीन के जो आपको लाइन नज़र आ रही है गाइज ये स्ट्रेट कहलाती है। हम फर्दर डिस्कस करेंगे, ये सारी बातें मैंने थ्योरेटिकल फॉर्म में लिखी हुई हैं, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। जस्ट मैं आप लोगों के साथ सिर्फ बेसिक सा जो ओवरव्यू है ना वो दे रहा हूँ। इसी तरह गाइज़ ये आप यूरोप से ऊपर देखें तो आर्कटिक ओशन नज़र आ रहा है। इसी तरह गाइज़ हम वेस्टर्न साइड पर देखें तो ये अटलांटिक ओशन है। गाइज़ नीचे की तरफ देखें मीन के साउथ की जानब तो गाइज़ ये आपको कॉन्टिनेंट है, ठीक है। और इसी तरह गाइज़ इधर हम मीन के ईस्ट की जानब जाएं यूरोप की तो इधर आपको कैस्पियन सी ये वाला और ब्लैक सी आपको मीन के मिलेगा। बेसिकली ये जो मैं आपको ओवरव्यू दे रहा हूँ ना ये इसलिए दे रहा हूँ ताकि फर्दर जो हम स्लाइड डिस्कस करनी है ना यही बातें शेयर करनी है मीन के आप लोगों के साथ, तो ताकि आप लोगों को प्रॉब्लम ना आए, तो ये आपने चीज़ें याद रखनी है। इसी तरह गाइज़ एक चीज़ और आपने याद रखनी है, ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन्स आपको ये मैप में नज़र आ रही है ना गाइज़ इसे लैटिट्यूड कहते हैं। और इसी तरह गाइज़ ये जो आपको वर्टिकल लाइन्स है ना ये ऐसे गाइज इसे लॉन्गिट्यूड कहते हैं। आपने बहुत बार सुना होगा guys latitude, longitude, equator, Tropic of Cancer, तो गाइज इन्हीं को कहते हैं, ठीक है। तो गाइज एक चीज़ और नोट कीजिएगा गाइज, ये लाइन को मैंने आपको क्या कहा है कि आर्कटिक सर्कल है। गाइज ये लाइन सिर्फ मीन के आर्कटिक सर्कल यूरोप से ही पास करिए, इसी तरह एशिया से भी करती है। तो गाइज वाहद मीन के एक आर्कटिक सर्कल है जो यूरोप से पास करती है गाइज। इसके अलावा ना ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ना इक्वेटर, ना ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न। तो गाइज इनसे रिलेटेड भी क्वेश्चन बन सकता है कि इन तीनों में से कौन सी गाइज मीन के चीज़ पास करती है यूरोप में से। तो गाइज आपने याद रखना है आर्कटिक सर्कल पास करता है यूरोप से, ये आपने चीज़ें याद रखनी है, ठीक है गाइज। नेक्स्ट गाइज ये मीन के मैप आ जाता है जिसको हमने डिटेल आज डिस्कस करना है गाइज, यूरोप का मैप, मीन के कॉन्टिनेंट यूरोप से रिलेटेड। इसमें गाइज ये आप देख सकते हैं सबसे जो बड़ा सिटी है गाइज ये रशिया का आ जाता है। फर्दर गाइज ये जो यूक्रेन आ जाता है, फिर then Italy आ जाता है, इसके अलावा गाइज फिर फ्रांस आ जाता है, फिर ये यूनाइटेड किंगडम आ जाता है, इसी तरह ये जो आयरलैंड आ जाता है, then guys ये आइसलैंड आ जाता है गाइज, जहाँ हर तरफ मीन के चारों तरफ पानी पानी है, ठीक है गाइज। ये आपको याद करने की अभी कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। जस्ट मैं एक आपको ओवरव्यू दे रहा हूँ, ठीक है, ताकि आपको थोड़ा सा आइडिया तो हो तो हमने क्या चीज़ डिस्कस करनी है गाइज। साथ साथ मैं आपको थोड़ा सा ओवरव्यू देता रहूँगा। तो जल्दी से हम स्लाइड को डिस्कस करते हैं जो हमने मैंने डेटा इकट्ठा किया हुआ है। Europe is the 6th largest continent in size. Guys अभी आपको बताया है कि पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग गाइज यूरोप जो तीसरे नंबर पर आता है, और गाइज अगर एरिया के अकॉर्डिंग देखा जाए तो छठे नंबर पर आता है, ये आपने याद रखना है, ठीक हो गया। Second smallest continent in the world, तो गाइज ये आपने याद रखना है सेकंड स्मॉलेस्ट। गाइज अगर हम मीन के छोटे के अकॉर्डिंग देखें ना, एरिया के अकॉर्डिंग, तो गाइज ये छठे नंबर पर आता है। तो गाइज सातवें पे कौन सा आता है गाइज? ऑस्ट्रेलिया आता है। तो इसी तरह गाइज जो यूरोप है ना गाइज, ये हमारा आता है फिर 6 नंबर पर। मीन के नीचे से हम देखें तो ये भी आपने क्वेश्चन ऐसे भी बन सकता है ना कि सेकंड स्मॉलेस्ट कॉन्टिनेंट कौन सा है, तो गाइज ये आपने याद रखना है यूरोप, ठीक हो गया। And the third largest in population, तो गाइज मैंने अभी आपको बताया कि तीसरे नंबर पर जो आता है पॉपुलेशन अकॉर्डिंग वो यूरोप ही है। हैविंग अ एरिया गाइज ये आपने याद रखना है। बाकी गाइज ये with the passage of time change होता रहता है, लेकिन जो करंटली है ये आपने याद रखना है। एंड अ पॉपुलेशन गाइज ये भी आपने याद रखनी है, इनसे रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। It have a surrounding on the north by Arctic Ocean, on the west by the Atlantic Ocean, on the south west to east by the Mediterranean Sea, the Black Sea and the Caspian Sea. ये देखें यूरोप के ऊपर नॉर्थ में देखें तो आर्कटिक ओशन आ जाता है, वेस्ट में देखें तो अटलांटिक ओशन है, इसी तरह साउथ में देखें तो कॉन्टिनेंट आ जाता है मीन के अफ्रीका। तो इसी तरह का ईस्ट में देखें तो कैस्पियन सी इधर है और मेडिटेरियन सी मीन के आ जाता है, मेडिटेरियन तो इधर आ जाता है ना, तो इसी तरह ब्लैक सी आ जाता है। तो गाइस यही मीन के स्लाइड में वो बता रहा है कि इसके सराउंडिंग में क्या क्या चीज़ें आती हैं मीन के ओशन के अकॉर्डिंग। बाकी ओशन से रिलेटेड गाइस जो जो मीन के कितने ओशन है, डीपेस्ट कितने हैं गाइस, इस पर एक सेपरेट वीडियो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा, तो उनसे रिलेटेड भी क्वेश्चन बनता है। तो बेसिकली इस पॉइंट में यही कह रहा था कि यूरोप के इर्द गिर्द जो ओशन है ना वो कौन कौन से हैं, वो मैंने आपको मैप की मदद से समझा दिया है। Further guys Europe is often described as a peninsula. Guys ये पेनिनसुला क्या होता है? गाइज पेनिनसुला आपने ये याद रखना है जिसके सराउंडिंग गाइज वाटर ही वाटर हो, मीन के उनकी जो तीन साइड्स है ना भाई, तीन साइड्स वाटर से ही घिरा हो। जैसे गाइज ये देखें यूरोप के ऊपर भी ओशन है, वेस्टर्न में भी गाइज ओशन ही है। इसी तरह गाइज इधर साउथ में देखें इधर भी मेडिटेरियन सी आ जाता है। सिर्फ एक ईस्ट साइड है गाइज जिस पे मीन के कॉन्टिनेंट एशिया है, बाकी तीनों साइडों पर गाइज ओशन ही है। तो गाइज इसे कहते हैं पेनिनसुला। ये पेनिनसुला और पेनिनसुलाज गाइस इसके यूरोप के कॉन्टिनेंट के अंदर भी बहुत सारे मीन के ऐसे को मीन के है ना, हर तरफ पानी ही पानी है ऑलमोस्ट, ठीक है। तो गाइस इसी वजह से इसे पेनिनसुला और पेनिनसुलाज कहा जाता है। फर्दर हम डिस्कस करेंगे इनके रिवर सिस्टम जब बात करेंगे, तो आपने फिलहाल ये याद रखना है पेनिनसुला किसे कहते हैं और पेनिनसुला और पेनिनसुलाज भी इसे कहा जाता है, ये भी आपने याद रखना है क्योंकि क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। तो गाइज़ ये जो जितनी इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ ना, ये तमाम इन्फॉर्मेशन आपने नोट डाउन में साथ साथ करते रहना है। तो गाइज़ अगर आपको ये वीडियो की समझ आ रही है तो आपने वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट सेक्शन में लाजमी फीडबैक देना कि आपको वीडियो कैसी लग रही है। Next guys, it is located entirely in northern hemisphere and mostly in eastern hemisphere. Guys ये हेमिस्फीयर मोस्टली कैंडिडेट्स को पता होगा, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ कि हेमिस्फीयर क्या होता है जिन कैंडिडेट्स को नहीं पता। गाइस मैंने आपको बताया कि इधर इस साइड पर ईस्ट होता है, वेस्ट होता है, ऊपर नॉर्थ होता है और नीचे साउथ होता है। इसी तरह गाइस ईस्टर्न इधर ईस्ट है तो गाइस इसे ईस्टर्न हेमिस्फीयर कहेंगे, इधर वेस्ट है और इसे वेस्टर्न हेमिस्फीयर कहेंगे। इसी तरह गाइस ये साउथ नॉर्थ है तो इसे नॉर्थर्न हेमिस्फीयर कहेंगे। इसी तरह नीचे साउथ है तो इसे साउथर्न हेमिस्फीयर कहेंगे। तो ये मैं उम्मीद करता हूँ मोस्टली कैंडिडेट्स को पता होगा, लेकिन जिनको नहीं पता हो मैंने उनके लिए ये बात शेयर किया है। तो गाइस यही बोल रहा है कि it is located entirely in northern hemisphere and mostly in eastern hemisphere. तो गाइस जो यूरोप का पार्ट है इसको मैं आपको मैप के ज़रिए थोड़ा सा बता देता हूँ। ये देखें ये जो यूरोप है गाइज ये ज़्यादातर नॉर्थन साइड पर ही आता है बस, और या ईस्टर्न साइड पर है। मोस्टली मीन के ये जो ज़्यादा है ना गाइस वो ज़्यादा ईस्टर्न साइड पर आता है। बेसिकली यही उस पॉइंट में बात हो रही है, ये आपने याद रखना है। ये लोकेटेड कहाँ करता है guys, northern hemisphere and eastern hemisphere पर। A large part lies in the temperature zone as it stretches from 35 degree north to 80 degree north latitude. Guys longitude और लैटिट्यूड का मैंने आप लोगों के साथ शेयर कर दिया, तो गाइज ये आपने याद रखना है। ये जो इसका ज़्यादातर पार्ट है ना वो 35 degree north to 80 degree north latitude पर गाइज ये आपने याद रखना है। इसी तरह गाइज लॉन्गिट्यूडनली के तौर पर देखा जाए तो it stretches from 10 degree to west to 60 degree east. तो गाइज ये बात भी आपने याद रखनी है कि लॉन्गिट्यूड के अकॉर्डिंग और लैटिट्यूड के अकॉर्डिंग मीन के कितना मीन के ये लाई करता है। तो गाइज ये आपने ये पॉइंट याद रखने हैं, इनसे रिलेटेड भी क्वेश्चन बन सकता है। Next guys there are total 51 sovereign countries. तो गाइज टोटल कितने कंट्रीज हैं इसमें, 51 यूरोप में, ये आपने याद रखना है। Largest country guys, largest country Russia cover more area than other country. तो गाइज सबसे जो बड़ा कंट्री है ना यूरोप में तो वो है रशिया। गाइस अगर वर्ल्ड के अकॉर्डिंग देखा जाए तो एरिया के अकॉर्डिंग ये भी सबसे बड़ा कंट्री रशिया है, ये भी आपने याद रखना है। गाइस ये एशिया में भी सबसे बड़ा कंट्री है गाइस, Asia continent में। इसी तरह गाइस यूरोप में भी ये सबसे बड़ा कंट्री है, ये आपने याद रखना है। The three largest countries are Russia, the Ukraine and France. तो गाइज़ अभी आपको मैप के ज़रिए मैं ये थोड़ा सा बता देता हूँ। गाइज़ ये आपको ये देखें मैप में रशिया सबसे बड़ा है, फर्दर यूक्रेन आ जाता है ये बड़ा बड़ा सा। इसके अलावा गाइज़ ये फ्रांस, ये भी आपको मीन के काफ़ी बड़ा नज़र शो हो रहा होगा मैप में भी। तो गाइज़ ये आपने ऐसे तरतीब याद रखनी है। तो नेक्स्ट गाइज़ स्मॉलेस्ट कंट्री की बात कर लेते हैं। सबसे जो छोटा कंट्री है यूरोप में गाइज़ वो है वेटिकन सिटी। गाइस ये वर्ल्ड में भी गाइस ये आपने याद रखना है सबसे छोटा कंट्री है। गाइस यूरोप में भी सबसे छोटा है और गाइस वर्ल्ड के अकॉर्डिंग भी देखा जाए तो सबसे स्मॉलेस्ट कंट्री है गाइस, ये याद रखना है। मोस्ट इंपॉर्टेंट गाइस, ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है। Next guys, Europe is the continent with the second highest population density, which mean that European continent live the biggest number of people per square kilometre or square miles. तो गाइज आपने ये याद रखना है यूरोप का वाहिद कॉन्टिनेंट है मीन के जो सेकंड हाईएस्ट पॉपुलेशन में आता है। ये मीन के इधर ये आप हम ऐसे लाइन ड्रा करते हैं ना, तो ये पर स्क्वायर किलोमीटर के अकॉर्डिंग देखा जाए ना तो गाइज सबसे ज़्यादा जो मीन के पॉपुलेशन है ना गाइज वो Europe Continent में है, ये आपने याद रखना है। According to per square kilometre की बात कर रहा हूँ, ठीक है। लॉन्गेस्ट रिवर की बात कर लेते हैं गाइज, सबसे बड़ा जो दरिया है ना गाइज वो वोल्गा रिवर है, ये आपने याद रखना है, ये भी पूछा गया है पास पेपर में। इन रशिया, तो गाइज ये आपने याद रखना है रशिया में है, ठीक है। Is Europe's longest river, ये आपने नाम गाइज याद रखना है। इसके अलावा आपने इसकी ये लेंथ भी याद रखनी है, किलोमीटर में भी और माइल्स में भी, इनसे रिलेटेड भी क्वेश्चन बन सकता है। The tallest mountain in Europe is Mount Elbrus. तो गाइज टॉलेस्ट जो माउंटेन है ना गाइज वो आपने नाम याद रखना है माउंट एल्ब्रस इन रशिया, और ये कहाँ है गाइज, रशिया में, ठीक है। ये आपने याद रखना है माउंट का नाम भी, और ये कहाँ है गाइज, रशिया में, ये भी क्वेश्चन बन सकता है। फर्दर गाइज आर्कटिक सर्कल आ जाता है, पासिस थ्रू यूरोप। गाइज अभी मैंने आपको मैप में दिखाया था कि आर्कटिक सर्कल गाइज किसे कहते हैं। सबसे पहले तो आपको ये पता हो ये आर्कटिक सर्कल है गाइज, ये देखिए आर्कटिक सर्कल यूरोप से पास कर रही है। तो गाइज यही वो लाइन में बता रहा है कि आर्कटिक सर्कल यूरोप में यूरोप से पास करती है, ये आपने याद रखना है गाइस, क्वेश्चन बन सकता है। गाइस नेक्स्ट जो पॉइंट आने वाले हैं ना गाइस वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है आज की वीडियो के, क्योंकि इनसे रिलेटेड बहुत बार गाइस क्वेश्चन पूछा गया है। ग्रेट ब्रिटेन क्या होता है, ब्रिटिश एसलेस क्या होता है, ठीक है। आपने बहुत बार सुना होगा यूके, गाइस यूके में सुनते ही गाइस आपको ज़हन में आता होगा कि इंग्लैंड को कहते हैं, तो गाइस हालांकि ये सेपरेट सेपरेट हैं। अभी मैं आपको बताता हूँ कि कैसे। गाइस ग्रेट ब्रिटेन, गाइस ये आपने याद रखना है, ग्रेट ब्रिटेन में guys England, Wales and Scotland आ जाते हैं। गाइस मैं अभी आपको मैप में लिए चलता हूँ। गाइस ये आ जाता है यूनाइटेड किंगडम का गाइस मैप, ठीक है। इसमें गाइस ये आप इधर इसके वेस्ट साइड पे देखें तो गाइस वेल्स आता है, ऊपर गाइस जाएं तो इधर स्कॉटलैंड आ जाता है। तो गाइस इधर से लेकर मीन के ये वाला पार्ट इंग्लैंड का पार्ट है, ठीक है। और गाइस इन तीनों को जब हम ऐड करते हैं ना, स्कॉटलैंड, वेल्स और इंग्लैंड को, तो गाइस वो कहलाता है ग्रेट ब्रिटेन, ठीक है। ये आपने याद रखना है। तो फर्दर गाइस ये आप लोगों को पता है साथ आयरलैंड भी है, आयरलैंड भी दो है गाइस, एक मीन के जो आयरलैंड मेन है और दूसरा गाइस नॉर्थन आयरलैंड आ जाता है ये वाला। जब गाइस हम नॉर्थन आयरलैंड को भी साथ ऐड कर लेते हैं ना, मीन के वेल्स, इसी तरह इंग्लैंड, फर्दर गाइस स्कॉटलैंड और नॉर्दर्न आयरलैंड को जब हम इन चारों को ऐड कर लेते हैं ना, तो गाइस फिर बनता है ये हमारा यूनाइटेड किंगडम, ये आपने याद रखना है, ठीक है। इसी तरह गाइस जब हम आयरलैंड में ब्रिटेन को ऐड कर लेंगे ना, तो गाइस फिर कहलाता है ब्रिटिश एजलेस, जो हमने अभी ये स्लाइड्स में पढ़ा है। तो गाइस ये लिखा हुआ है Great Britain guys England, Wales and Scotland आ जाता है। जब हम इनकी तीनों को इकट्ठा पढ़ते हैं तो इसे कहते हैं ग्रेट ब्रिटेन, ये आपने याद रखना है। मोस्ट इंपॉर्टेंट गाइस क्वेश्चन है। यूनाइटेड किंगडम में guys Britain plus Northern Ireland, मैंने अभी आपको मैप के जरिए समझाया है। तो गाइस जब इन दोनों को इकट्ठा कर दें, मीन कि ये तीन और साथ नॉर्थन आयरलैंड को भी, फिर यूनाइटेड किंगडम बनता है, ये आपने याद रखना है। फर्दर गाइस ब्रिटिश एजलेस, जब हम गाइस आयरलैंड प्लस ब्रिटेन, तो इन दोनों को इकट्ठा पढ़ेंगे तो गाइस ब्रिटिश एसलेस, गाइस ये आपने याद रखना है। क्वेश्चन बनता है कि आपको ऑप्शन दिए जाएंगे, उनमें पूछा जाएगा कि कौन सा ग्रेट ब्रिटेन का पार्ट है, यूनाइटेड किंगडम में कौन सा नहीं आता, ब्रिटिश एसलेस में कौन सा नहीं आता, कौन सा आता है, तो हर एंगल से क्वेश्चन पूछा जाता है। तो आपने ये नाम गाइस याद रखने हैं, मैंने मैप के जरिए भी आपको समझा दिया है। नेक्स्ट गाइस कुछ डिवीजन है यूरोप की, ये आपने लाजमी याद रखनी है। मोस्ट इंपॉर्टेंट इनसे रिलेटेड भी क्वेश्चन बनता है। स्कैंडिनेवियन कंट्रीज गाइस, कुछ कंट्रीज़ को ना मीन के यूरोप को ना उनके कल्चर्स के अकॉर्डिंग कुछ कंट्रीज़ को ना मीन के इकट्ठा कर दिया गया है। मीन के जैसे ये स्कैंडिनेवियन आ जाता है, नॉर्डिक आ जाता है, बाल्टिक आ जाता है। तो गाइस क्वेश्चन बनता है कि स्कैंडिनेवियंस में कौन से कंट्रीज़ आते हैं, कौन सा नहीं आता, नॉर्डिक में कौन सा आता है, कौन से नहीं आते। मीन के क्वेश्चन बहुत बार पास पेपर में रिपीट हुआ है। तो गाइस ये आपने याद रखना है। स्कैंडिनेवियन है गाइस, हम सेपरेट सेपरेट डिस्कस पढ़ लेते हैं। इनमें गाइस डेनमार्क आ जाता है, नॉर्वे आ जाता है एंड स्वीडन आ जाता है स्कैंडिनेवियन में, ये आपने याद रखने हैं। नेक्स्ट गाइस नॉर्डिक कंट्रीज आ जाते हैं, जिनमें गाइस डेनमार्क आ जाता है, नॉर्वे, स्वीडन आ जाता है, फिनलैंड आ जाता है एंड आइसलैंड। तो गाइस ये आपने कंट्रीज़ के नाम भी याद रखने हैं, क्वेश्चन बना है और बन भी सकता है, ठीक है। फर्दर गाइस बाल्टिक कंट्रीज आ जाते हैं, इनमें गाइस आप ये चेक कर लें, 3 young Baltic republics of Estonia, Latvia and Lithuania, ये आपने मीन के 3 कंट्रीज़ के नाम भी याद रखने हैं। इसी तरह नॉर्डिक में, इसी तरह स्कैंडिनेवियन में गाइस क्वेश्चन बन सकता है। फर्दर गाइस बाल्कन्स आ जाता है। बाल्कन्स में कौन कौन से कंट्रीज़ लाइक करते हैं ये आपने नाम याद रखने हैं। Albania, Bosnia, Herzegovina, Bulgaria, Croatia, Kosovo, ये गाइज आपने याद रखने हैं। Further guys Romania, Serbia and Slovenia which all the parts of each of the countries located with the peninsula. तो मीन के ये पेनिनसुला के साथ ही मीन के लोकेट करते हैं, ये भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट गाइज फिनलैंड आ जाता है। Finland is called the land of lakes. Guys ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार ये रिपीट हुआ है कि फिनलैंड को, कंट्री को दूसरे किस नाम से जाना जाता है, लैंड ऑफ लेक्स के नाम से, because several lakes are formed due to the melting of ice sheet. क्योंकि गाइज इसमें बहुत सारी मीन के लेक्स लाई करती हैं due to the melting of ice sheet, mean के बर्फ़ पिघलने की वजह से बहुत सारी लेक में फ्लो करती हैं, ये आपने याद रखना है। फिनलैंड कंट्री में क्वेश्चन बना है। नेक्स्ट गाइज आ जाता है रहाइन रिवर। गाइज ये मोस्ट इंपॉर्टेंट रिवर है यूरोप का, ये भी सेकंड मीन के दूसरे नंबर पर आता है, ये आपने याद रखना है। इस central and western Europe second longest river. Guys इनसे रिलेटेड भी क्वेश्चन बना है। फर्दर हम इसको डिटेल मीन के डिस्कस करते हैं थोड़ा सा, क्योंकि क्वेश्चन इनसे रिलेटेड भी बनता है। The Rhine river primary source in the Swiss Alps Switzerland. तो गाइस इसका जो मीन के सोर्स है ना गाइस वो स्विट्जरलैंड, ये भी गाइस कंट्री का नाम है, आप लोगों ने ये भी याद रखना है। ये तो आप लोगों को बहुत सारे कैंडिडेट्स को पता होगा, ये भी यूरोप का कंट्री है। तो further guys issuing from the Rheinwalden glacier. तो गाइज ये मीन के कहाँ से शुरू होता है, तो गाइज ये आपने याद रखना है रिहिनवाल्डन ग्लेशियर से। मोस्ट इंपॉर्टेंट गाइज ये भी क्वेश्चन बन सकता है। नेक्स्ट गाइज ये आपको मैप की मदद से थोड़ा सा बता देता हूँ गाइज, ये हमारा रहाइन रिवर ही है, ठीक है। ये देखें गाइज स्विट्ज़रलैंड से गाइज ये मीन के इधर से शुरू हो रहा है। फर्दर गाइज ये देखें चलता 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 मीन के ये यूरोप के सेंटर से ही गाइज मीन के गुजरा है। एक तरफ ये देखें जर्मनी है और दूसरी तरफ गाइज ये फ्रांस है। गाइज इसे मीन के जर्मनी और फ्रांस के दरमियान बॉर्डर भी मीन के बॉर्डर के तौर पर भी मीन के इसको इस्तेमाल किया जाता है। हम इसको मज़ीद डिस्कस करते हैं। तो गाइज़ ये आपको बेसिकली मैप के ज़रिए यही समझाना था, ये रहाइन रिवर है यूरोप में, ठीक है। गाइज़ फर्दर आ जाता है the Rhine river is called different name depending upon which country it is following through. Guys ये अभी स्लाइड में बताया है कि ये मीन के काफ़ी कंट्रीज़ में से मीन के गुजरता जाता है, तो हर कंट्री में जहाँ जहाँ से कोई गुजरता है ना, कुछ कंट्री में इसका डिफरेंट नाम से भी जाना जाता है। तो गाइज इनसे रिलेटेड भी क्वेश्चन बनता है। गाइज मीन के जहाँ जहाँ से ये फ्लो करता है ना, उनमें कई कंट्रीज हैं, जैसा कि in Netherlands it is in Rijn, guys इस नाम से जाना जाता है नेदरलैंड में। In France it is Rhine, France में गाइस रहाइन के नाम से। In Germany it is RHEIN, mean के रिहीन गाइस इस नाम से जाना जाता है जर्मनी में। तो गाइस ये आपने लाजमी याद रखना है, नेदरलैंड में किस नाम से जाना जाता है इस रिवर को, इसी तरह फ्रांस में, जर्मनी में। तो गाइस इनसे रिलेटेड भी क्वेश्चन बना है और बन भी सकता है, ठीक है। Next guys the Rhine river flow through along several countries including, तो मीन कि ये काफ़ी कंट्रीज से फ्लो करता है गाइस, ये अपने नाम भी याद रखने हैं, जर्मनी में से, Australia, Switzerland, France, Netherland and Liechtenstein. तो गाइस ये अपने कंट्रीज़ के नाम भी याद रखने हैं, इन कंट्रीज में से फ्लो करता है रहाइन रिवर, ठीक है।
नेक्स्ट गाइस आ जाते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट फिजिकल फ्यूचर आ जाते हैं। हमने जैसे एशिया में डिस्कस किए थे, इसी तरह अफ्रीका के किए थे। Then guys आज की वीडियो में हम यूरोप के भी कुछ इंपॉर्टेंट फिजिकल फ्यूचर भी देखेंगे। तो गाइस सेंट्रल अपलैंड आ जाता है, नॉर्थन लोलैंड आ जाता है, फिर नॉर्थ वेस्ट हाईलैंड आ जाता है। तो गाइस ये मैप की मदद से मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। गाइस ये वेस्टर्न हाईलैंड होते हैं, ये जो आपको ग्रीन ग्रीन नज़र आ रहा है ना गाइस, ये नॉर्थन हाईलैंड है और ये सेंटर में ये आपको सेंट्रल हाईलैंड है, ठीक है। फर्दर हम सेपरेट सेपरेट इसको थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं क्योंकि इनसे रिलेटेड भी क्वेश्चन बनता है। The central upland guys, central upland मैंने आपको अभी वो जो नीचे ये दिखाया, ये गाइस ये सेंट्रल अपलैंड आ जाता है। तो गाइस आपने इसमें क्या चीज़ें बस याद रखनी है, क्योंकि जो क्वेश्चन बनता है आपने इनकी पोजीशन याद रखनी है, मीन कि ये कहाँ रीजन इसका है, कहाँ हम इनके लोकेट करते हैं। तो गाइस ये आपने याद रखना है, which includes a large portion of southern Germany extended eastward is known as the central upland. तो ठीक है, आपने ये पोजीशन भी याद रखनी है। Further guys, the foothills to the Alps, excellent source of raw materials such as forest products and coal, which are valuable resources for industrial activities. The central uplands are also good location for dairy farming and cattle raising. तो guys ये भी आपने याद रखना है, ये जो सेंट्रल अपलैंड है ना, ये गुड लोकेशन है for dairy farming and cattle raising के लिए। ये भी क्वेश्चन बन सकता है। आप लोगों को पता है ये जर्मनी है ना, ये डेयरी फार्मिंग के लिए मीन के बहुत अच्छा माना जाता है, ये भी मोस्टली कैंडिडेट्स को पता होगा। तो ये आपने याद रखना है, सेंट्रल अपलैंड में ही है, ठीक है। नेक्स्ट गाइस नॉर्थन लोलैंड आ जाता है। तो नॉर्थन अभी मैंने आपको मैप में बताया, ये जो ग्रीन ग्रीन आपको नज़र आ रहा है ना, जो ज़मीन मीन के ऊपर से उठी हुई है, इसी वजह से तमाम रिवर्स का जो फ्लो है ना, ये इधर मीन के सारा मीन के जाता है, ठीक है। तो ये आपने याद रखना है, ये हमारा आ जाता है नॉर्थन लोलैंड, ये आपने याद रखना है। इसकी भी आपने मीन के फिजिकल रीजन ही याद रखना है, मीन के ये कहाँ है, across northern Europe from southern France north through Germany and then all the way to the Ural mountain of Asia. और ये तमाम मीन के जो पार्ट आएंगे इस ये यूरल माउंटेन के पास आ जाती हैं और ये रशिया में है, ये भी आपने याद रखना। Next guys this area typified by prairies. Guys prairies कहते हैं मीन के बड़ी बड़ी जहाँ घास घूस होती हैं, तो काफ़ी ज़्यादा गाइस नॉर्थन लोलैंड्स में, जैसा मैंने आपको अभी तो बताया, वो ग्रीन कलर का ग्रीन ग्रीन मीन काफ़ी ज़्यादा वहाँ हरियाली है। तो यही ये भी क्वेश्चन बन सकता है कि प्रायरीज जो एरिया है गाइस वो किस में आता है, वो नॉर्थन लोलैंड में आता है, ये भी आपने याद रखना है। Next guys north west highland, जैसे मैंने आपको अभी मैं ये बता आपने देखा, ये गाइस वेस्टर्न हम इनके हाईलैंड आ जाता है, तो ये आपने याद रखना है। इसकी भी आपने position, these highland in the west are compose to deep valleys, plains, plateaus and rugged mountain. Guys ये तमाम इनकी चीज़ें नॉर्थन वेस्ट हाईलैंड में ही आती हैं। Next guys it stretches from northern France through the British Isles and Scandinavia to the Arctic Ocean. तो मीन के ये इनको सेपरेट करता है, ये भी आपने याद रखना है इनके नाम, ठीक है। इनसे रिलेटेड भी क्वेश्चन बन सकता है। याद आपको ज़्यादा रखने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको पहचान होनी चाहिए कि सेंट्रल कौन सा है, ठीक है, वेस्टर्न कौन सा है और नॉर्थन कौन सा है, इनमें क्या इनकी रीजन है, ठीक है, क्या पोजीशन है और क्या इनमें खसूसियत है, जैसा हमने नॉर्थन में पढ़ा है, जैसे सेंट्रल में पढ़ा है, ठीक है। तो ये बस आपने चीज़ें याद रखनी। Next guys most important guys famous traits guys Europe की, जैसा हमें एशिया में डिस्कस किया था अफ्रीका के गए, then guys आज की वीडियो में यूरोप के भी डिस्कस करेंगे, क्योंकि गाइज स्ट्रेट से रिलेटेड क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है। तो गाइज तीन तरह की मीन की स्ट्रेट पाई जाती हैं यूरोप में, ठीक है। स्ट्रेट का मोस्टली कैंडिडेट्स को पता होगा, नहीं पता तो मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। जब भी टू मेन वाटर स्ट्रीम्स आपस में मीन के आपस में कनेक्टेड होती हैं तो उसे गाइज कहलाते हैं स्ट्रेट। मैं पिक्चर में आपको ये दिखा भी देता हूँ, ये देखें एक साइड पर ओशन है, दूसरी पे भी ओशन है, ये सेंटर में गाइज ये जो आपको जगह नजर आ रही है ना, तो गाइज इसे कहते हैं स्ट्रेट, ये आपने याद रखना है, ठीक है। तो गाइज तीन तरह की स्ट्रेट ये आपने याद रखनी है। पहली का बास्पोरस स्ट्रेट है, किन सीज के दरमियान है, Black Sea to the Sea of Marmara, ये भी आपने याद रखना है। और किन कंट्रीज़ के दरमियान है, एशियन तुर्की फ्रॉम यूरोपियन तुर्की के दरमियान। गाइस तुर्की भी आप लोगों को पता है कि आधा मीन के ये ज़्यादातर तो एशिया में ही आ जाता है और कुछ हिस्सा गाइस यूरोप में है, तो ये भी आपने याद रखना है, एशियन तुर्की फ्रॉम यूरोपियन तुर्की के दरमियान। Then guys English Channel, guys ये मैं आपको मैप की मदद से थोड़ा सा बता देता हूँ। गाइस ये इंग्लिश चैनल, ये देखें ये यूके के नीचे इंग्लिश चैनल गाइस ये आपको स्ट्रेट नज़र आ रही होगी, इसे गाइस इंग्लिश चैनल कहते हैं। Then guys एक और स्ट्रेट है जिसे गिब्रेटर स्ट्रेट, जैसे मैंने आपको अभी तीसरी शेयर की है गाइस, ये गिब्रेटर गाइस अफ्रीका और गाइस और यूरोप के दरमियान ये देखें गाइस स्ट्रेट है, ये भी आपने याद रखनी है, ठीक है। गाइस आपने ये तीनों मीन के स्ट्रेट्स भी याद रखनी है और ये कहाँ लाइज करती हैं गाइस, ये आपने तीनों की पोजीशन भी याद रखनी है, इनसे रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। मैंने आपको वैसे बता दिया है इंग्लिश चैनल गाइस ये नॉर्थ सी और अटलांटिक सी के दरमियान है, इंग्लैंड फ्रॉम फ्रांस टू जानब जाकर जाएँ। Then Gibraltar सी ये मैंने आपको बता दिया, Atlantic Ocean to Mediterranean Sea between Spain from Morocco Africa, mean के अफ्रीका की ये मीन के कंट्री है, तो ये आपने याद रखना है इन तीनों स्टेट्स के नाम। और then guys ये कहाँ कहाँ लाइज करती हैं, आपने वहाँ की पोजीशन भी याद रखनी है, इनसे रिलेटेड भी क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है। तो गाइज़ ये थी वीडियो Europe Continent से रिलेटेड, जो जो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी ना रिगार्डिंग टू यूरोप वो मैंने आप लोगों के साथ शेयर कर दी है। अगर आपको मेरी वीडियो से थोड़ा बहुत भी नॉलेज मिला है तो गाइज़ आपने वीडियो को लाइक है, चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट सेक्शन में लाजमी फीडबैक देना है कि आपको कैसी वीडियो लगी। फिर भी अगर आपका इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, भाई आपका लाजमी जवाब देगा। फर्दर इंशाल्लाह जो बचते हैं गाइज़ रिमेनिंग 4 कॉन्टिनेंट इंशाल्लाह वो भी हम बहुत जल्द डिस्कस कर लेंगे। तो गाइज़ आखिर पर यही कि अल्लाह पाक आपको आपके हर नेक मकसद में कामयाब फरमाए, अल्लाह पाक हम सब पर अपनी रहमत का नज़ूल फरमाए। Thank you for watching, take care, अल्लाह हाफिज़।